मैं merit मैं, merit status के, कुछ भी ना बने है आप इसे सर आप मुझे अपने dependence के age बता दे स्वाल में बस दो अब मैं 20 questions को excuse कर रहा, विल्कुर कम आप इसे सर मुझे अपने dependence के age बता दे वो उसके dependence जो इनको फीपर-dependence को बच्चे होंगे ना अगर वो merit है तो वो आपको बताए हो बताए हो इसाइजित और अपनी स्पाउस की एजित बता ले वो आपने नहीं है लिंक देने वान्टू स्वाल आप बढ़ो यहां पर दो सवाल कूपर वारी पॉर्टशन में एक सवाल था उन्हीं जो आप दो सवाल है पहला सवाल है कि आपको मुझे दूपर्णे के एजिन बता लें दूसरा सवाल उससे आपके करना है कि सर आप मुझे बता दे कि आपके फारेजसमसें कहा कि मेरे दो बच्छे है तो आप उनके अकारडिंगी पूछें कि सर इसमें आपके बच्छों की इजिकेशन के लिए आ आपके बच्चेंगे मैरीजिस की लिया आपके बच्चेंगे, बस ठीक है, मैरा सवाल आपने पुछा, dependent यह एजन्स बता है, दूसरे सवाल आपने पुछा है, आप expenses बता रहें, कि उसके marriage people तुछे expenses आएंगे, और education people, आपने पुछा है, आपने पुछा है, यह पुछा है, यह पुछा है, इसके मुझे बताएं, जो कि आपके पांस आज दस आद में आने वाली कोई ड्रीम है, और उसकी value क्या है, उस dream की value क्या है, financial value क्या है, simple question है, तो आपके कोई ऐसा dream मुझे बताएं मैं से शेयर करें, कि आप उसकी financial value क्या है, मतलब गर हो सकता है, dream कुछ भी हो तो आपको बता रहें, अगर वो कहता है, तो आप उस dream की value, financial value क्या है, ठीक हो क्या, पांस आप इससे पूछे है, सर्थ आप इस setup में है, वहाँ पे आपकी retirement income होगी जब आप retired होगे, यह यहाँ पे आपने पांस आप साओ, यह retirement income आपकी होगी, वो कहेगा yes, यहाँ कहेगा no, होगी या नहीं होगी, अगर होगी तो आपने यहाँ दो option है, एक, और दो, यहाँ पे आपने क्या करना है, अब आपने उसको लिखना है, retirement age, यहाँ पे आपने जोग शुम से नहीं, एक रिके 60 और एक रिके 65, वेसे रिटार्मेट age, पाकिसान भी 60 है, लेकिर हम इसको 65 भी इसलिए करते हैं, क्योंकि अगर आप एक एजिर बंदे से बनने जा रहे हैं, उसकी age 50 से अभाव है, या कुटिवार है पर एक तो हम उसको आप यह सब्सक्राइब करना है, क्योंकि आप पांच साल भी एक बंदे को पांच साल कुट करते हैं, तो वे रिकेशन को इसको इनकम कुछ भी नहीं बरिक, इसलिए आपको आप पास यहाँद रिटार्मेट वाले पॉश्चर में, ठीक है, पहले अप आपने उसके क्या तो आपने इसकी कर्ण केश से वुक्ट, फारिनेकल वो है 30, तो आपने वो मन की करने नहीं, यहां पर उसके आजैसा वर्किंग लाइए, ठीक है, वर्किंग लाइए, यह टोटल आपकी आगे है, फूरी आप इसे कहते हैं, पट्पाइंट और दो मेंट पट्पाइंट, दो अब है 20, आपट इसकी मेरिग मेंट आपकी और इसको की कितने पैसे चाहें, और यापको हो गया पेची, खेली है